प्लेइंग 11 में होगी प्रित्वी शव और उम्रान मलिक की एंट्री जाएंगे ये दो खिलाडी बाहर नमस्कार मैं हूँ नितिन भारदवाज और आप देख रहे हैं क्रिकेट डिरिक्टर इंडिया और न्यूजलेंड की बीच चल रही टी-20 सीरीज का आखरी मुकाबला नरेंद्र मोधी स्टेडियम में एक तारिक को खेला जाना है और इस मुकाबले के लिए भारतिय टीम के अंदर कुछ बदलाव हो सकते हैं तो उसी बदलाव की उपर इस वीडियो में बात करेंगे आप सभी को बताईए कि इस तीन मुकाबलों की टी-20 सीरीज में एक मैच न्यूजलेंड जी चुकी है और एक मैच भारतिय टीम ने जीता है इंडियन टीम ने दूसरा मुकाबला जीत कर सीरीज में वापसी की है लेकिन अब तीसरे मुकाबले पर भारतिय कप्तान हार्दिक पांडिया की नजर होंगी जो की मैच खेला जाना है एहमदाबाद के मैदान पर तो आएए जानते हैं कि एस मुकाबले की प्लेइंग 11 क्या हो सकती है आप सभी को पता ही है कि पहले और दूसरे मुकाबले में इंडियन टीम के ओपनर्स ने बिलकुल भी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया खास तो पर शुबन गिल से जो फैंस डिमांड करते हैं वैसा प क्लेइंग 11 में पहला बदलाव ओपनिंग से ही शुरू होगा वहीं इशान किशन के ऊपर हार्दिक पांडिया एक और दाव खेलना चाहेंगे क्योंकि इशान किशन भारती टीम के लिए विकेट कीपिंग भी करेंगे इस मुकाबले में तो इसलिए इशान किशन को ये नजर नहीं आ रहे हैं हाला कि आई पल में काफी अच्छी परफॉमेंस दी हैं लेकिन जब से उन्होंने इंडिया के लिए डेब्यू किया है सिर्फ एक मुकाबले को छोड़ दें तो राहूल द्रेपाठी के बल्ले से रन नहीं आ रहे हैं तो तीसरे मुकाबले में रें remove 5 परiency नाम को थे वह नारेंगे च्टिए के परस娘 पांटेश की बात करें तो narrative ने गेंद बाईब्थी है यह उत्रा कमाल फर दो बोगमिन नहीं कर पाएं और हो और पर clarify Patch gen ψ घ् prohib Cel by अजुने के इस्वठाएं इस विक एसे तो इस में भी उन्होंने कुछ ओवर डाले थे और दूसरे मुकाबले में उन्होंने अपने चार ओवरों में सिर्फ और सिर्फ सतर अरन दिये थे और एक विकेट भी लिया था तो दीपक हुड़ा और प्रदर्शन लगातार कर रहें और नमबर चे पर वो ही खेलते वे नज़र आएंगे वही नमबर साथ की बात करें तो नमबर साथ पर पिछले मुकाबले में वाशिंग्टन सुन्दर खेले थे और वाशिंग्टन सुन्दर इस वक्त कमाल की फॉर्म में है चाहें केंद बाजी की बात करें या बले बाजी की बात करें न्यूजलेंड के खिलाफ पहले ओडियाई मुकाबले में भारती टीम के तरफ सबसे आदा रन वाशिंग्टन सुन्दर नहीं बनाए थे तो उनको तो टीम से बाहर नहीं रखा जासकता है तो नमबर साथ पर सुन्दर खेलते वे नज़र आएंगे नमबर आठ की बात करें तो नमबर आठ पर पिछले मैच में युजवेंदर चहल खेले थे और युजवेंदर चहल ने पिछले मुकाबले में कमाल की केंदबाजी भी खी थी अलागे सिर्फ और सिर्फ हार्दिक पांडिया ने उनसे दो ही ओवर करवाए लेकिन दो ओवरों में उन्होंने बहुत कम रन दिये और विकेट्स भी लिये थे वही नमबर आठ की बात करें तो नमबर आठ पर कुल्दी प्यादव खेलते हुए नजर आएंगे जब से कुल्दी प्यादव की वापसी इंटरनेशनल क्रिकेट में हुई है उन्होंने लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है और अब वो एक भी मौका नहीं दे रहे हैं अपने आलूचकों को कि वो उनके उपर सवाल उठाएं और कहें कि कुल्दी प्यादव की जगा प्लेइंग 11 में नहीं बनती है तो नमबर आट पर जैसे पिछले दो मुकाबलों में कुल्दी प्यादव आपको खेलते हुए नजर आएंगे शायद इस मुकाबले में शिवब मावी को जगा ना मिले और शिवब मावी के जगे हम सब को उमरान मलिक खेलते हुए नजर आएं क्योंकि यहां पर हमने देखा है कि बॉलर्स को काफी जादा मदद मिलती है खासतोर पर फास बॉलर्स को तो उम्रान मलिक शायद इस तीसरे और आखरी टी-20 मुकाबले में खेलते वे नजर आ सकते हैं और जो हमारे आखरी फास बॉलर हैं वो हैं अर्शिदीप सिंग जिन्होंने पिछले मुकाबले में दो विकेड लिये थे हाला कि उनसे ही दो ओवर करवाए गए थे और उन्होंने दो विकेड भी लिये थे लेकिन अर्शिदीप की फॉर्म के उपर भी सवाल उठाय जा रहे हैं क्योंकि पहले टी-20 मुकाबले में अर्शिदीप सिंग ने आखरी ओवर में 27 रन दे दिये थे और अर्शिदीप अभी भी नोबॉल की समस्या से जूज रहे हैं जो समस्या हमने पिछले साल उनके साथ और भवनेशर कुमार के साथ देखी थी तो देखते हैं कि अर्श में आपको शुबन की खेलते हुए नहीं नजर आ सकते हैं और शायद शिवा मावी भी आपको खेलते हुए नजर ना है तो फिलाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कॉमेंट करकर अपनी राय जरूर रखें साथी साथ यह भी बताए आपको देखने को मिलेंगे या नहीं या फिर आप शुबन गिल को एक मौका और देना चाहेंगे वीडियो को लाइक शेर करते रहिएगा और चैनल को भी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद